हेलो दोस्तों, welcome my YouTube channel option trading technical analysis में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आप लोगों को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। तो चलिए आज का जो हमारा स्ट्रेटजी है ये मार्केट के अंदर जो है 85% इसकी एक्यूरेसी होती है और ये स्ट्रेटजी बहुत ही अच्छे तरीके से कामकाज करती है Bank Nifty और Nifty के अंदर। तो चलिए क्या है ये स्ट्रेटजी हम जान लेते हैं। देखिए दोस्तों, हम जो करते हैं TechnicalAnalysis, उसमें क्या करते हैं हम लोग पर प्रॉपर तरीके से जो है हम लोग एनालिसिस बिल्कुल भी नहीं करते हैं और इस कारण जो है हम लोगों को जो है लॉस ही लॉस देखना पड़ता है। मार्केट के अंदर आप लोग ना एक चीज़ को भूल जाते हो, मार्केट अप ट्रेंड में है या डाउन ट्रेंड में है या फिर साइडवेज में है, ठीक है। मार्केट के अंदर तीन ही ट्रेंड होते हैं, या तो अप ट्रेंड या तो डाउन ट्रेंड या तो साइडवेज, ठीक है दोस्तों। तो चलिए हम जान लेते हैं हमें क्या करना चाहिए। पहले हमें एक दिन के टाइम फ्रेम पे चेक करना चाहिए कि हमारा जो मार्केट का जो ट्रेंड है वो क्या है। तो आप लोग देख सकते हैं हमने एक दिन का टाइम फ्रेम लगा दिया है, ये देखिए आप लोग। अब इससे हमें क्या पता लग रहा है, आप लोग देख सकते हैं ये जो है यहाँ पे एक ट्रेड लाइन हमारा बन रहा है। आप लोग देखिए यहाँ पे जो हमारा एक ट्रेड लाइन बन रहा है ये देख सकते हैं आप लोग। और यहाँ से यहाँ जब हमने खींच दिया तो मार्केट क्या है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो है हायर हाई हायर हाई का जो है पैटर्न बन रही है, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं मार्केट हमारा अप ट्रेंड में है। तो अब हमको जो है कॉल कहाँ बाई करना चाहिए, तो चलिए वो भी आप लोगों को जो है हम बता देते हैं कहाँ पे बाई करना चाहिए। तो आप लोग देख सकते हैं ये जो हमारा पोजीशन है ये देख सकते हैं, अगर इसके ऊपर जाती है Bank Nifty, Nifty में भी ऐसे ही कामकाज करेगी दोस्तों, ठीक है। ये स्पेशल जो है OPTION TRADING के लिए है। तो आप देख सकते हैं हमारा जो मार्केट ने क्लोजिंग दिया है आप लोग देख सकते हैं चालीस हज़ार सात सौ चौरासी के ऊपर, ठीक है। और जो हमारा हाई है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ, जो हमारा हाई है। अब देखिए दोस्तों, ये जो हमारा इकतालीस हज़ार छब्बीस का जो लेवल है, अगर ये दूसरे दिन, अगर ये दूसरे दिन अगर इसको ब्रेकआउट कर जाएगी या फिर मार्केट गैप अप ओपन होगी और उसके बाद यहाँ पे रिट्रेस पर रिट्रेस करेगी और यहाँ पे जब सस्टेन कर जाएगी तब हम कॉल साइड की तरफ बैठेंगे, ठीक है दोस्तों। एक तो कंफर्मेशन हमें मिल गया जो कॉल हमें कब बाई करना है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद अब हमें जो है पुट कब बाई करना है, आप लोग ये नेक लाइन देख सकते हैं, ये डब्लू पैटर्न बन गया दोस्तों। ये नेक लाइन जो देख सकते हैं आप लोग, अगर इस नेक लाइन के नीचे आएगी तब हम थोड़ा सा बियरिश होंगे, अदरवाइज हम बियरिश नहीं होंगे। चलिए देखते हैं पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम पे। चलिए ये देखिए हमने पंद्रह मिनट का जो है टाइम फ्रेम लगा लिया और उसके बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हमारा ट्रेड लाइन खींचा हुआ था, इसको रिमूव कर देते हैं दोस्तों। ये देखिए हमने रिमूव कर दिया और उसके बाद आप लोग पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम पे आ गए तो हमारा जो पुट पोजीशन बनेगा वो कहाँ पे बनेगा आप लोग देख सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे हमारा पुट पोजीशन बनेगा दोस्तों।
ये देखिए यहाँ पे जो है हमारा, यहाँ से मार्केट जो है ये देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पे हमारा पुट पोजीशन बनेगा दोस्तों, क्योंकि मार्केट ने यहाँ पे जो है सपोर्ट लिया है, वो भी मल्टीपल टाइम लिया है। आप लोग तो बिल्कुल कुछ नहीं देखते हो, बस ऐसे ही जो है अंधाधुंध ट्रेड करते हो और उसके अंदर जो है लॉस कर बैठते हो। इसके अंदर बिल्कुल भी लॉस नहीं होगा आप लोगों को, क्योंकि आप लोग जब ट्रेंड पहचान जाओगे ना, ट्रेंड क्या है मार्केट का, और कॉल पुट की तरफ नहीं भागोगे, न्यूट्रल रहोगे तो हमेशा प्रॉफिटेबल रहोगे, अदरवाइज आप लोग हमेशा लॉस ही करोगे, ये मेरा GARANTEE है। तो आप लोग देख सकते हैं जब भी मार्केट यहाँ पे आई है तो देखिए गिरावट दिखाया है, देख लीजिए प्रूफ आप लोगों को दिखा रहा हूँ। तो अगर इस लेवल पे आएगी तो समझिए जो हमें पुट बाई करना है और हम थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा स्ट्रेटजी है और इसके अंदर जो है हमें वॉल्यूम भी देखना है दोस्तों। आप लोग देख सकते हैं वॉल्यूम यहाँ पे देखिए कितना हाई है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, ये इस कैंडल के ऊपर देखिए कितना हाई वॉल्यूम है। उसके बाद धीरे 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 यहाँ से डिक्रीज होता गया, ठीक है। और उसके बाद देखिए यहाँ पे वॉल्यूम देखिए, यहाँ पे रेड में फॉर्मेशन यानी कि बियरिश हो गया थोड़ा सा, यहाँ पे सॉरी, अ, प्रॉफिट बुकिंग हो गया, तो यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग हुआ। अगेन यहाँ से फिर देखिए अब यहाँ पे जो है, यहाँ पे वॉल्यूम देखिए यहाँ पे इंक्रीज हो गया है, देखिए यहाँ से इंक्रीज हुआ है। फिर देखिए कितना वॉल्यूम है इसका, ये देख सकते हैं आप लोग, मार्केट ऊपर की ओर चला गया। तो यहाँ वॉल्यूम भी देखना है और प्लस हमारा कैंडल के अंदर क्या स्ट्रेंथ बन रही है। कैंडल जब अगर मार्केट गिर रही है तो रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ होना चाहिए और मार्केट अप हो रही है तो ग्रीन कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ होना चाहिए। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर करके जरूर बताइएगा। अगर आप लोगों को नॉलेजेबल लगा तो जरूर कमेंट करिएगा। तो दोस्तों अगर हमारा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो अग-, अगर आप लोग नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे, दोस्तों में शेयर करें और बेल आइकन के ऑल पे जरूर क्लिक करें ताकि हमारे आने वाले वीडियो आप तक पहले पहुंचे। तो दोस्तों हमारा Telegram चैनल भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो फिर मिलते हैं ऐसे ही एक यूनिक वीडियो के साथ, इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।